दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय उसका अठारह पद। और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं, परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएँ थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएँ सदा बनी रहती हैं।
Dear brothers and
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और टीवी के श्रोताओं, आज से लेकर मैं आपको स्वर्ग के ऊपर संदेशों को दूंगा।
and television audiences, beginning today, on heaven. I already delivered a series 30
मैंने पहले से ही आपको दस साल पहले मैंने आपको बहुत से स्वर्ग के ऊपर संदेश बताए थे और उस संदेशों के ऊपर दो किताबें भी लिखी हुई हैं।
Two books were made. As of
उनमें से एक नवंबर 2006 में स्वर्ग एक, वो सात अलग अलग भाषाओं में प्रकाशित हुई, Korean, English, Spanish, Indonesian और ये अन्य बहुत से अलग भाषाओं में भी, तमिल में भी ये प्रकाशित हुई।
Heaven One has been Korean, English, French, Japanese, and Indonesian, and Tagalog too.
और स्वर्ग दो किताब ये भी तीन भाषाओं में प्रकाशित हो चुकी है, Korean, English और फ्रेंच भाषा में।
In Korean and French, and translations into other languages.
और अभी भी ये किताबें बहुत सी अलग अलग अन्य भाषाओं में प्रकाशित हो रही है।
Reason why I am delivering the message
क्या कारण है कि मैं आपको स्वर्ग के ऊपर इन संदेशों को दे रहा हूँ?
there are many more things God has let us know during the last
यह इसीलिए है क्योंकि ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें पिता परमेश्वर हमें बताना चाहते हैं।
So, sermon series, I'm going to
इसीलिए स्वर्ग के ऊपर संदेशों की श्रृंखला में मैं आपको स्वर्ग के भेदों के बारे में बताऊंगा जो कि उन किताबों में नहीं लिखा हुआ।
things that are also these messages will be
और ये संदेश इनको टीवी प्रोग्राम में भी दिखाया जाएगा ताकि हम बहुत से लोगों के अंदर हम स्वर्ग की सच्ची आशा को बो सके। मैं आशा करता हूँ आप सभी सदस्य वो और ज़्यादा विश्वास, आशा और वो और ज़्यादा प्रेम से भरने पाए जब आप इन संदेशों को सुनते हैं।
messages.
आज का बाइबल पद दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय उसका अठारह पद कहता है, और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएं वो सदा बनी रहती हैं।
Today's passage 18 says, are not seen, eternal.
सभी चीज़ें जो भी हम इस पृथ्वी पर देख रहे हैं, इस शारीरिक संसार में सूर्य, चांद, ये केवल कुछ ही क्षणों के लिए है।
And everything in the spiritual world,
अगर आप अनंत जीवन के बारे में सोचें,
think of the eternity throughout eternity,
अगर हम अनंत जीवन के बारे में सोचें तो हम इस धरती पर केवल कुछ ही क्षणों के लिए जीते हैं।
the life to come which is invisible
हम केवल कुछ ही क्षणों के लिए इस पृथ्वी पर हैं, लेकिन जो जीवन आएगा, जो अभी अनदेखा है, वो अनंत जीवन है। इसलिए हमें अपने हृदय को इस संसार की चीज़ों में नहीं डालना चाहिए जो केवल कुछ ही क्षणों की है।
even though we will believe
अगर हम उनकी तुलना अनंत की चीज़ों के साथ करें, यहाँ तक कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो दिखती नहीं तो भी मैं आशा करता हूँ, तो भी ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो अनंत काल के लिए है।
I may always see
प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप बुद्धिमान विश्वासी बने और स्वर्ग की आशा से भरे रहें।
Me like the following.
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों को एक व्यक्ति है जो विदेश में जाता है और वो फिर वापस आकर आपको इस तरीके से बताता है कि जब मैं उस देश में था, मैंने ऐसा महसूस किया,
While I was in fairy, there was a house built so beautifully.
जिस स्थान पर मैं रहा वहाँ पर घर वो बहुत ज़्यादा सुंदरता के साथ बने थे।
There were so
ये बिल्कुल ऐसा था कि जैसे पहाड़ों पर कोई एक सुंदर घोंसला बना हो और वहाँ पर बहुत अलग अलग जानवर थे और अलग अलग पेड़ थे जो मैंने पहले कभी नहीं देखे। सबसे पहले वहाँ पर बहुत ज़्यादा सुंदर बंदर थे और उन बंदरों के बहुत ज़्यादा सुंदर चेहरे थे।
rather enjoyed
वो यहाँ तक कि वो बंदर वो मुझसे डर भी नहीं रहे थे और वो मेरे साथ खेल रहे थे और वो बंदर मेरे कंधे पर आकर बैठ गए।
in my prayer
मेरे प्रार्थना घर में
many
बहुत से ऐसे कीड़े मकोड़े हैं जो मनुष्यों से नहीं डरते।
do not fear men. There are
वहाँ पर ड्रैगन फ्लाइज भी हैं।
they just come and sit on
वो ड्रैगन फ्लाई आती हैं और वो हमारे हाथों पर बैठ जाती हैं।
come and sit right in front of us.
यहाँ तक कि सिकाड़ा आते हैं और वो हमारे सामने बैठ जाते हैं।
House and lives there. Also, there used to be a dove that received
जब वो खरगोश वो उस घर से नहीं जाते तो उनके बाने के बाद वो चले जाते हैं। यहाँ तक कि वहाँ पर कुछ कबूतर भी हैं और वो अपने कुछ दोस्तों को उस घर में ले आते हैं। लेकिन मैं क्षमा चाहता हूँ कि मैं ऐसे बुरे शब्दों को बोल रहा हूँ।
kind dog. Killed that greedy
ये बुरे कुत्ते ये उन्हें खा जाते हैं, इसलिए हमें उन्हें बाँध कर रखना पड़ता है, वरना ये उन अनुग्रहकारी कबूतरों और उन खरगोशों को खा जाएंगे।
I am very sorry. Are gone.
मैं बहुत ज़्यादा क्षमा चाहता हूँ कि अब वो खरगोश और वो कबूतर जो पहले वहाँ पर खेलते थे, अब वो वहाँ से चले गए हैं।
That dove and the rabbit was not afraid.
वो खरगोश और वो कबूतर वो डरते नहीं थे और वो उस घर से नहीं जाते थे।
Also, there was
यहाँ तक कि वहाँ पर कोई पंखा भी नहीं था। वो उस घर में खेलते रहते थे, लेकिन उन कुत्तों ने उन खरगोशों को मार दिया।
killed. I never saw the dog catching.
मैंने कभी भी ऐसा नहीं देखा कि किसी कुत्ते ने किसी गिलहरी को पकड़ा, क्योंकि वो बहुत तेज़ भागती है।
Also, it was so fantastic when I
और ये वो वहाँ पर ये और भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा मज़ेदार था। मैंने वहाँ पर ऐसे सुंदर पेड़ों को देखा जिनकी शाखाएं वो एक दूसरे से मिल रही थी।
to be good, nice, simple.
वहाँ के लोग वो सुंदर दिख रहे थे, वो अच्छे थे, वो साधारण और वो ईमानदार व्यक्ति थे।
When you hear this,
जब आप इस तरीके की कहानी को सुनते हैं तो आप सोच सकते हैं कि वो स्थान इस पृथ्वी पर वो स्वर्गलोक होगा।
paradise on earth. Is there really a place like that?
क्या वास्तव में इस पृथ्वी पर ऐसा कोई स्थान है? मैं भी वहाँ पर जाना चाहता हूँ।
This story is extracted from a travel article by somebody who has been to Madagascar.
ये कहानी ये एक यात्री के अनुच्छेद से ली गई है।
which is an island located
जो कि मध्य गोस्कार में गया था, जो कि एक टापू है, जो कि एक पूर्वी अफ्रीका में है।
Madagascar, island,
मेडागास्कर
and its size
वो इस पूरे संसार भर में चौथा सबसे बड़ा टापू है और इसका साइज़ वो साउथ कोरिया से छः गुना बड़ा है।
Korea.
जब आप सुनते हैं, जब लोग आपको बताते हैं एक ऐसे स्थान के बारे में जहां आप पहले कभी नहीं गए, तो आपके पास बहुत सी नई सूचनाएं आती हैं एक नए स्थान के बारे में जो इस संसार में है, और आप उस बात पर विश्वास करते हैं जो भी वो लोग आपको बताते हैं।
About a place you believe. To another country and see something for just a short
जब आप किसी दूसरे देश में जाते हैं और जब आप वहाँ पर कुछ देखते हैं केवल कुछ ही समय के लिए,
part about it is factual.
तो ये एक छोटा सा ही भाग है कि आप उस देश के बारे में जानते हैं।
Therefore,
ये सच बात है कि आप उस देश के बारे में आप सभी चीज़ें नहीं जानते। इसीलिए यदि आप उस देश के बारे में गहरी जानकारियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो क्या आप केवल एक ही व्यक्ति जो केवल उस स्थान पर छोटे ही समय के लिए गया, क्या वो आपको वो सभी चीज़ों के बारे में सभी बातें बता सकता है?
from somebody
एक व्यक्ति जो उस स्थान पर बहुत ज़्यादा लंबे समय से रह रहा है, आप उससे उन गहरी जानकारियों को ले सकते हैं जो उस देश में ज़्यादा समय से रह रहे हैं।
with understanding the same about the kingdom of heaven.
ये बिल्कुल उसी तरीके से है जब हम स्वर्ग के राज्य के बारे में जानना चाहते हैं।
That they have
इस पूरे संसार भर में केवल कुछ ही ऐसे लोग हैं जो इस तरीके से कहते हैं कि उन्होंने स्वर्ग के राज्य को देखा है या फिर वो वहाँ पर परमेश्वर के विशेष अनुग्रह के द्वारा गए हैं।
of God. And there are
ऐसे बहुत से लोग हैं जो बहुत से जगहों पर जाते हैं और वो फिर अपने अनुभव को बताते हैं, और ऐसे कुछ और लोग हैं जो किताबों को लिखते हैं, क्योंकि परमेश्वर स्वर्ग के राज्य के उन भेदों को बताना चाहते हैं, इसीलिए वो उनको स्वर्ग के राज्य में बताना चाहते हैं जो एक सिद्ध हृदय के साथ दूसरों को स्वर्ग के राज्य के बारे में बता सके।
because God wants the kingdom of heaven. God wants as many and come into
परमेश्वर बहुत से लोगों को चाहते हैं कि वो परमेश्वर के वचनों पर विश्वास करे और वो स्वर्ग के राज्य में आए।
experiences.
जब बहुत से लोग वो स्वर्ग के राज्य का अनुभव करते हैं तो उनके अलग-अलग अनुभव होते हैं।
Resurrect life. I'll give you specific examples.
सबसे पहले जब वो मरते हैं और जब उनको दोबारा से जन्म मिलता है, मैं आपको इस संदेशों में बहुत से अलग-अलग उदाहरण दूंगा और ये वास्तव में ये कुछ विशेष उदाहरण है।
And these are real. There are undoubtedly somebody who has
इस बात में कोई संदेह नहीं है कि आप में से बहुत से लोगों ने सुना होगा कि कोई व्यक्ति मर गया और उसको दोबारा से जन्म मिला।
life of the body and at that life,
इस तरीके से जब इस शरीर का अंत होता है तो आत्मा हमारे शरीर से बाहर निकलती है, तब वो उस जीवन का अनुभव करते हैं जो जीवन आने वाला है।
see a vision by inspiration.
और दूसरा उदाहरण है जब वो किसी दर्शन को देखते हैं परमेश्वर के द्वारा दिए गए किसी वरदानों, या फिर जब पवित्र आत्मा की अगुवाई के द्वारा उनकी आत्मिक आंखें खुलती है और जब वो अपने दर्शन में स्वर्ग का राज्य देखते हैं।
Kingdom of heaven. The third I will explain about this
और तीसरा उदाहरण है जब उनकी आत्मा स्वर्ग के राज्य में जाती है।
briefly, but
मैं आपको और ज़्यादा गहराई से प्रकाशित वाक्य के उन संदेशों में बताऊंगा।
there's Spirit visits the
ऐसी स्थिति में जहाँ पर उनकी आत्मा स्वर्ग के राज्य में जाती है, उस बात के अनुसार कि कोई व्यक्ति आत्मा का जन है या नहीं, इन बातों में यहाँ पर दोबारा से बहुत ज़्यादा अंतर है।
spirit or not. Can visit the heaven. In the Bible,
आत्मा का जन वो पवित्र आत्मा की अगुवाई के द्वारा स्वर्ग के राज्य में जा सकता है।
in spirit,
बाइबल में प्रेरित पौलुस और यूहन्ना वो आत्मा में होकर स्वर्ग के राज्य में गए, लेकिन वो व्यक्ति जो अभी भी शारीरिक मनुष्य है, उसकी आत्मा को विभाजित करने के लिए परमेश्वर को उसको विशेष सुरक्षा देनी पड़ती है।
still in flesh, there special protection. Cases of
ऐसे मामलों में शरीर जो इस पृथ्वी पर रह जाता है उसमें फिर भी जीवन होता है, लेकिन उनके पास कोई भी होश नहीं होता।
belong the body that is left on this earth, but they
उनके पास सांसें होती हैं क्योंकि उनका प्राण उनके अंदर बना रहता है, क्योंकि उनकी आत्मा ही जाती है। वो समय भी सांसें ले रहे होते हैं क्योंकि उनका प्राण उनके अंदर ही होता है, केवल उनकी आत्मा ही वहाँ जाती है।
the breath.
उस व्यक्ति के पास उस समय भी सांसें होती हैं, लेकिन उनके पास उस समय होश नहीं होता जब वो स्वर्ग के राज्य में जाते हैं। और वो जब बहुत सी चीज़ों के बारे में सुनते हैं और देखते हैं स्वर्ग के बारे में, जब वो उन सभी बातों के बारे में बताते हैं जो भी उन्होंने देखा और वहाँ पर सुना, और वो सभी व्यक्ति फिर वो प्राण के कार्यों के द्वारा प्रभावित होकर इन सभी चीज़ों को बताते हैं।
By the operation of the
और इसके अलावा भी केवल कुछ ही ऐसे लोग हैं जो पूरे स्वर्ग के राज्य में जा सकते हैं।
therefore it is not very to say only
इसीलिए ये बिल्कुल ठीक नहीं है अगर हम कहें कि वो बिल्कुल पूरे स्वर्ग के राज्य के बारे में जानते हैं जो भी उन्होंने देखा है।
heavenly kingdom
जब आप स्वर्ग के राज्य में जाते हैं तो आप पूरे स्वर्ग के राज्य को नहीं देख सकते, यहाँ तक कि बिलियन सालों में भी ये अनंत है।
just we have to learn so many things
अगर आप केवल कुछ ही समय के लिए वहाँ पर जाते हैं तो आप क्या जानते हैं, आपको वहाँ पर बहुत सी चीज़ें सीखनी है और आप उन चीज़ों को कितना ज़्यादा समझते हैं।
just to see the
उदाहरण के लिए बहुत से लोग न्यूयॉर्क में जाते हैं जो यूनाइटेड स्टेट में है और वहाँ पर एम्पायर स्टेट की बिल्डिंग को देखते हैं।
only be able to explain New York and to
इस मामले में वो उस बिल्डिंग के बारे में केवल कुछ ही बातें बोलते हैं कि न्यूयॉर्क में बहुत से बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स हैं और वहाँ पर
why they high building, when they built it,
अगर आप इस बात को जानना चाहते हैं कि क्यों उन्होंने इतनी बड़ी बिल्डिंग्स को बनाया और इसको बनाने में कितना समय लगा होगा और किस कंपनी ने इतनी बड़ी-बड़ी मंजिलें बनाई और इन बिल्डिंग्स के अंदर क्या-क्या हो रहा है, तो आप इस बिल्डिंग के मैनेजर से इन सभी बातों को पूछ सकते हैं।
In the same way,
इसी तरीके से ऐसा कौन है जिसके पास स्वर्ग के राज्य के बारे में सबसे ज़्यादा ज्ञान है?
the most
वो हमारे पिता परमेश्वर हैं।
therefore
इसीलिए यदि आप स्वर्ग के राज्य के बारे में और ज़्यादा गहराई से जानना चाहते हैं तो आपको तो फिर आपको परमेश्वर से उन सभी व्याख्याओं को प्राप्त करना है।
you have to listen to the explanations of God,
यहाँ तक कि जब मैंने इस कलीसिया को खोला तो मैंने केवल परमेश्वर के वचनों पर और मैंने केवल प्रार्थनाओं पर ही ध्यान दिया।
God, and
और 1982 में मैंने अपने घर को छोड़ दिया। मैं रविवार की शाम की सभा के बाद वहाँ से चला जाता था और शुक्रवार की सभा से पहले मैं वापस आता था।
or a train.
शाम की सभा के बाद मैं मिनी बस या फिर मैं ट्रेन में जाता था।
Then I would keep on
तब मैं वहाँ पर लगातार पूरे दिन वहाँ पर लगातार प्रार्थनाएँ करता था और फिर मैं वहाँ पर प्रकाशनों को प्राप्त करता था और शुक्रवार को मैं वहाँ से वापस आ जाता था वहाँ पर शुक्रवार रात्रि सभा के लिए।
Especially
वहाँ पर पिता परमेश्वर से उन सभी व्याख्याओं को प्राप्त करने के लिए जो भी बाइबल के पद मुश्किल जान पड़ते थे और एक पास्टर के रूप में परमेश्वर से सामर्थ्य प्राप्त करने के लिए, इसलिए मैंने बहुत सी अनगिनत प्रार्थनाओं को और बहुत से उपवासों को किया।
understanding Bible.
पहले दो सालों में जब मैंने इस कलीसिया की शुरुआत की तो परमेश्वर ने मेरे हृदय को प्रभावित किया कि मैं अपने जन्मदिन पर उपवास करूँ। रविवार के दिन उन्नीस सौ चौरासी में मेरा जन्मदिन था और परमेश्वर ने मेरे हृदय को प्रभावित किया और परमेश्वर ने मेरे हृदय को प्रभावित किया कि मैं उसी प्रार्थना स्थान पर रहूँ और लगातार वहाँ पर प्रार्थनाएँ और वहाँ पर उपवास करूँ।
Birthday. I had to come back
मुझे शुक्रवार को वहाँ से वापस आना था, लेकिन परमेश्वर ने मुझे आज्ञा दी कि मैं वहाँ पर तीन दिन तक उपवास करूँ।
fasted on Friday.
इसलिए मैंने वहाँ पर शुक्रवार, शनिवार और रविवार को पहाड़ पर उपवास किया और फिर परमेश्वर ने मुझे बताया और फिर परमेश्वर ने मुझे स्वर्ग के बारे में गहरी गहराई से उन्होंने मुझे जानकारी देना शुरू किया, क्योंकि मेरी प्रार्थनाएँ वो संपूर्ण नहीं हुई थी, इसलिए मुझे वहाँ पर उपवास करना पड़ा।
Me about Mount up. I had to do God would receive it.
क्योंकि उस दिन मेरा जन्मदिन था, इसलिए परमेश्वर ने उसे और ज़्यादा महानता से ग्रहण किया।
God let me feel
इसलिए परमेश्वर ने मुझे उन प्रार्थनाओं को करने दिया जो ज़रूरी थी और फिर परमेश्वर ने मुझे स्वर्ग के उन भेदों के बारे में बताना शुरू किया रविवार के दिन से लेकर।
things persuasion of God, He began to
जब मैंने परमेश्वर की उन बातों का पालन किया तो परमेश्वर ने मुझे स्वर्ग के बारे में बहुत सी गहराइयों के बारे में बताया उस दिन से लेकर।
the heavenly kingdom
परमेश्वर ने मुझे बताया कि स्वर्ग का राज्य वो केवल एक ही स्थान नहीं है और उन्होंने मुझे ये भी बताया कि हम वहाँ पर किस तरीके से रह सकते हैं।
how we
जब मैं उन गहराइयों को स्वर्ग के राज्य के बारे में सुन रहा था, सोमवार से लेकर वीरवार तक,
while I from Monday there was something interesting. God was
परमेश्वर ने मुझे बताया पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे स्वर्ग के बारे में
third and fourth heavens. It was about
और बहुत से अलग-अलग आयामों के बारे में, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा आयाम।
and fourth dimensions.
उन्होंने मुझे बताया कि ये संसार जिसमें हम रह रहे हैं ये पहला आयाम है। उन्होंने मुझे कहा कि ये पहला स्वर्ग है।
He said that it was the first heaven.
बाद में अचानक से परमेश्वर ने मुझसे कहा
Then later, suddenly,
कि ये तीसरा आयाम है जहाँ पर हम अभी रह रहे हैं।
it was the third dimension about the place
मैं अपने हृदय में बहुत ज़्यादा उत्साहित था और परमेश्वर ने अचानक से कहा कि ये पहला आयाम है और फिर परमेश्वर क्यों कह रहे हैं कि ये तीसरा आयाम है।
I was so curious. And why did he say it was third dimension now?
मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित था और जब मैंने लगातार परमेश्वर के उन व्याख्यानों को सुना तो फिर परमेश्वर ने मुझे बताना शुरू किया कि ये हमारी नज़र से पहला आयाम है, लेकिन परमेश्वर की नज़र से ये तीसरा आयाम है।
Knew my heart and it is the first but it is the third dimension.
इसीलिए इस समय परमेश्वर ने कहा
Point of God.
परमेश्वर ने अपनी नज़र से कहा कि ये तीसरा आयाम है।
Point of view.
मैं बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ और मैंने फिर अपने आंसुओं को बहाया।
I was so touched.
परमेश्वर के वचन वो सत्य से भरे होते हैं और ये वास्तव में सत्य है।
God's word is all true.
जब मेरे पास इस तरीके के प्रश्न थे तो अचानक से परमेश्वर ने मुझे तुरंत ही उन प्रश्नों का उत्तर दिया और परमेश्वर कह रहे थे कि अगर आपके मन में प्रश्न है, इसलिए फिर परमेश्वर ने मुझे उन प्रश्नों का उत्तर दिया और मैं अपने हृदय में आनंद से भरा हुआ था।
When I had a question like that, give me the answer. Now you have
इसीलिए स्वर्ग के राज्य के बारे में ये संदेश, ये परमेश्वर के सत्य वचन है और ये सत्य है, यहाँ तक कि ये आशा है और ये परमेश्वर के उस महान प्रेम के व्याख्यान है जो पिता परमेश्वर जो स्वर्ग का मालिक है और उन्होंने इस पृथ्वी पर इन संदेशों को दिया इन अंत के दिनों में जब ये पूरा संसार पापों से भरा है।
Therefore, are the true words and his expression Father God
इसलिए मैं आशा करता हूँ कि आप इन सभी वचनों का और ज़्यादा आनंद और धन्यवाद के साथ सुनेंगे।
joy and thanks.
इसलिए मैं आशा करता हूँ कि आप इस संसार को जो केवल कुछ ही क्षणों का आप इसे अपने हृदय में नहीं रखेंगे, लेकिन आप उस अनंत स्वर्ग को आप अपने हृदय में रखेंगे। यदि आप अपने घर को बदलते हैं तो फिर आपको अपने पते को भी बदलना होता है।
Change your address too.
इस तरीके से मैं आशा करता हूँ कि आप अपने हृदय के पते को बदलने पाएँ। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आपका पता स्वर्ग के राज्य में और ज़्यादा बेहतर होने पाए, जिस तरीके से आप इन स्वर्ग के संदेशों को सुन रहे हैं।
Do we?
क्या हम भी अपने स्वर्ग के एड्रेस को, अपने स्वर्ग के पते को बदल सकते हैं?
Yes.
हाँ, हम भी अपने स्वर्ग के राज्य के पते को बदल सकते हैं।
Heavenly
बाइबल कहती है कि जो भी बलपूर्वक स्वर्ग के राज्य को छीन लेता है तो वो फिर इसे पाएगा।
To the extent that you diligently
जिस हद तक हम अपने शरीर के कार्यों को दूर करते हैं और आप पवित्र बनते हैं, तो फिर आप पहले स्वर्ग के राज्य को, फिर आप दूसरे स्वर्ग के राज्य में, फिर आप तीसरे स्वर्ग के राज्य में और फिर आप अंत में अपने यरूशलेम में जाएंगे।
first kingdom of heaven, your address changes.
हर समय आपका इस तरीके से फिर पता बदलता रहेगा।
Second kingdom where will you
स्वर्गलोक से पहला राज्य, पहले स्वर्ग से दूसरा राज्य और अंत में आप फिर कहाँ जाएंगे?
New Jerusalem?
आपको इस तरीके से लगातार आपको अपने पते को बदलना चाहिए जब तक आप यरूशलेम ना पहुँचे।
You can have your house
आपको इन कार्यों को करना है जब आप इस पृथ्वी पर रह रहे हैं और फिर अंत में जब आप इन स्वर्ग के राज्य में जाएंगे तो यरूशलेम में आपका घर होगा।
kingdom of heaven. Dimensions of the heavenly kingdom.
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जब मैं आपको स्वर्ग के राज्य की इन गहरी बातों को बताता हूँ तो मैं आपको बहुत सी गहराइयों को बताऊंगा जिन्होंने आत्मिक राज्य का अनुभव किया।
The first surgeon specialist in the
सबसे पहले मैं आपको एक डॉक्टर के बारे में बताऊंगा जो दिल का ऑपरेशन करते थे। वो डॉक्टर कभी भी इस बात पर विश्वास नहीं करते थे कि मरने के बाद भी एक जीवन है।
CPR or cardiopulmonary resuscitation.
उनका इंटरव्यू उन लोगों के साथ हुआ जिनकी मृत्यु केवल कुछ ही समय के लिए हुई और जो सीपीआर के द्वारा दोबारा से जी उठे, तब वो अपने सोच विचारों को बदलने पाए।
He interviewed more than momentary death. Of these patients had slightly
वो दोस्तों ऐसे मरीजों से मिलने पाए जिनकी मृत्यु केवल कुछ ही क्षणों के लिए हुई।
There was a common thing as a whole.
इनकी कहानी बहुत अलग अलग है, लेकिन उन सब में एक चीज़ मुख्य है, वो सभी मरे जब उनकी मृत्यु हुई।
Was that but after their death, through a long passageway, as
वो एक लंबे और सक्रिय मार्ग से होकर गए जिस तरीके से किसी चीज़ ने उनको खींच लिया हो।
अगला, वहाँ पर दो अलग अलग समूह थे।
One
पहला समूह कहता है कि वो एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ पर घास के बड़े बड़े मैदान थे, जो बहुत ज़्यादा सुंदर और फूलों की सुगंध से भरे हुए थे।
mild and beautiful. Your time
और उन्होंने सुना फिर वहाँ पर कि तुम्हारा समय अभी नहीं आया है और तुम वापस जाओ। और वो जल्दी ही होश में आए और वो फिर दोबारा से अपने होश में आने पाए। जब मेरे बड़ी बहन के पति वो गुजर चुके थे तो फिर उन्होंने कहा कि वो एक ऐसे स्थान पर गया जहाँ पर एक बहुत बड़ा घास का मैदान था और वो वहाँ पर उसने बहुत ज़्यादा बड़े बड़े सुंदर फूलों को भी देखा।
passed away. To a place and there was
वो एक सुंदर स्थान है।
then
तब वो कुछ समय के बाद वो वहाँ पर मर गया
was dead. And they heard your time.
और उसने वहाँ पर जाकर सुना कि तुम्हारा समय अभी नहीं आया है, इसलिए तुम वापस जाओ।
The other
दूसरे लोगों का समूह वो एक ऐसे स्थान पर गया जहाँ पूरा अंधकार था, जिसके बाद उन्होंने बहुत ज़्यादा भयंकर पीड़ा महसूस की।
place which
उन्होंने भी सुना कि तुम्हारा समय अभी नहीं आया है, इसलिए तुम अभी वापस जाओ।
these people
इसलिए जिस तरीके से वो लोग अपने होश में आए तो वो लोग फिर रोने लगे और वो डॉक्टर से पूछने लगे कि कैसे मैं अपने उद्धार को प्राप्त कर सकता हूँ।
but very special
लेकिन उन सभी में एक विशेष चीज़ थी जो उन्होंने कहा कि उनकी यादाश्त एक दिन, दो दिन या तीन दिन तक वो मुश्किल से उन चीज़ों को याद रखने पाए।
week dreams
कुछ सपने ऐसे होते हैं जिन्हें आप बिल्कुल साफ तौर से याद रख सकते हैं, लेकिन कुछ सपने ऐसे होते हैं जो आप अच्छे तरीके से याद नहीं रख पाते। अगर कुछ भयंकर सपना है तो आप उसे बहुत ज़्यादा लंबे समय तक याद रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें आप आसानी से भूल जाते हैं।
remember it forget it right after
जब आप उठते हैं तब आप तुरंत उन चीज़ों को भूल जाते हैं।
you remember
आप उन सभी चीज़ों को याद रखने पाते हैं, लेकिन आप कुछ घंटों के बाद उसे भूल जाते हैं।
remember some dreams for a couple of
आप अपने सपनों को कुछ दिनों तक याद रख पाते हैं, लेकिन कुछ सपने ऐसे होते हैं जो यहाँ तक कि आप उन्हें बहुत से सालों तक आप उन्हें याद रखते हैं। इस सर्वे की रिपोर्ट में इसका निष्कर्ष था कि उस डॉक्टर ने कहा और उस डॉक्टर ने वहाँ पर महसूस किया जब उनका इंटरव्यू इन सभी मरीजों से हुआ जिन्होंने इस अंधकार भरे क्षेत्र को देखा, वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे।
also said those the bright, beautiful, and fragrant
लेकिन जिन्होंने बहुत ज़्यादा सुंदर स्थान को देखा तो उन्होंने अपनी मृत्यु के लिए बहुत ज़्यादा शांति महसूस की। मैं साफ तौर से नहीं जानता कि मरने के बाद किस तरीके का जीवन होगा, लेकिन मैं कल्पना करता हूँ कि ये ज्योति और अंधकार से भरे संसार में विभाजित होगा और मैं मानता हूँ कि ये स्वर्ग और नरक में विभाजित होगा।
I do not that it is divided. And I suppose
और मैं आपको आने वाले जीवन के बारे में एक कहानी बताता हूँ।
story about
एक इंग्लिश का शब्द है हॉस्पिस।
the term
ये एक इसका मतलब है जिन लोगों के साथ बीमारी होती है उनकी मृत्यु से पहले उनको वहाँ पर लाया जाता है, उनके दर्द को कम किया जाता है और उनको मानसिक तौर से भी सांत्वना देते हैं ताकि वो शांति से अपनी मृत्यु का सामना कर सकें।
them mental comfort
और एक कोरियन नर्स जिसने पीएचडी की थी,
face death peacefully.
And in a diary of a Korean nurse
उसने 20 सालों तक 600 ऐसे मरीजों की देखभाल की जो वहाँ पर लाए गए थे।
over a time period of
यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित चीज़ है।
there is a very interesting thing.
ये इस बारे में है कि किस तरीके से वो मरीज जब वो अपनी मृत्यु का सामना करते हैं तो वो किस तरीके से व्यवहार करते हैं।
It is about how patients, the moment just before their death, reacted one of two kinds of while
मैं आपको कुछ लोगों की कहानी बताता हूँ।
let me introduce a couple of
वहाँ पर एक पंद्रह साल का लड़का था जिसकी हड्डियों में कैंसर हो गया था और ये कैंसर उसके फेफड़ों में और उसके दिमाग में भी चला गया था और उसे असाध्य बीमारी हो गई थी और अंत में वो यहाँ पर हॉस्पाइस में आया।
there was a osteomyelitis lungs and brain. He was diagnosed and finally
वो लड़का बहुत ज़्यादा बीमारी के कारण पीड़ा में था।
because of
एक दिन सुबह वो आसमान को देखते हुए हंसने लगा और वो कह रहा था कि वो उसे कुछ चीज़ दिख रही है और उसने अपनी माँ से पूछा जो उसे नर्सिंग केयर दे रही थी।
in one morning he was able to and he asked his mother who was to him.
उसने अपनी माँ से पूछा कि माँ, वो व्यक्ति कौन है जो व्यक्ति वहाँ पर चमक रहा है? उसकी माँ ने कहा, तुम क्या देख रही हो?
The mother answered,
और वो लड़का वो वहाँ पर सुबक सुबक कर रोने लगा और वो कहने लगा, माँ, मैं तो स्वर्ग में जाऊँगा, लेकिन ऐसा लग रहा है कि तुम नरक में जाओगी।
No, what his mother was
उसकी माँ बहुत ज़्यादा हैरान हुई क्योंकि उसकी माँ वो किसी भी चीज़ को नहीं देख पा रही थी।
her son, she said,
लेकिन अपने बेटे को सांत्वना देने के लिए उसने कहा, ओह अच्छा, अब मुझे भी वो दिख रहा है।
was so happy
तो उसका लड़का बहुत ज़्यादा खुश हुआ। उसने सोचा कि अब उसकी माँ भी उसे देख पा रही है।
and explained
उस शाम को उसने अपनी माँ के हाथ को बहुत ज़्यादा कसकर पकड़ा और उसने फिर अपनी अंतिम सांसें ली यह कहते हुए, माँ, आपने उस उज्जवल चीज़ को देखा था, अब मैं वहाँ पर जा रहा हूँ और तुम्हें भी वहाँ आना है।
that evening and breathed Mom, right now can come later.
और जब ये माँ उस बेटे के हाथों को पकड़ रही थी तो उसने भी बहुत ज़्यादा आंसू को बहाया अपने उस बेटे के दर्द के कारण।
She used to shed her son.
लेकिन अब वो खुश थी और उसने अपने मेहमानों से कहा कि मेरा बेटा स्वर्ग गया है।
But at the funeral, she was My son went to heaven. There was another
वहाँ पर एक दूसरा व्यक्ति था जो छियालीस साल का था और जिसके फेफड़ों में कैंसर था और वो फिर अंत में इस हॉस्पिस में आया।
came to this hospital. This patient
ये मरीज वो तीन सप्ताह तक अच्छे से नहीं सो पाया। इसका कारण था कि हर दिन कोई व्यक्ति काले कपड़े को पहने हुए वो उसके सपनों में आता था और वो उसे बोलता था कि तुम बाहर आओ, और वो व्यक्ति सोने से बहुत ज़्यादा डर जाता था।
every night and called
मैंने 1980 में किसी एक ऐसे सदस्य को देखा
I saw the of our members, one in the 80s and
और किसी दूसरे व्यक्ति को 2000 में देखा।
in the they were about
वो वहाँ पर गुजरने वाले थे, लेकिन कोई भी वास्तव में नहीं जानते थे कि वो लोग मरने वाले हैं।
when I was conducting.
जब मैं आराधना सभाओं को वहाँ पर कर रहा था तो मैंने महसूस किया कि उन लोगों की मृत्यु होने वाली है और मैंने उन सदस्यों से कहा कि अब वो उनके मरने की तैयारी करें।
Related with Elder.
1980 में वो व्यक्ति एल्डर हान से संबंधित था।
While I was
क्यों मैं वहाँ पर गया? क्योंकि मैंने दो स्वर्गदूतों को देखा जो हवा में उसका इंतज़ार कर रहे थे।
I realized
तब मैंने महसूस किया कि वो वहाँ पर उस व्यक्ति की आत्मा को लेने के लिए आए हैं। तब मैंने उनको कहा कि वो अब उन्हें दफनाने की तैयारी करें और कुछ घंटों के बाद वो व्यक्ति गुजर गया।
was in the year
दूसरा जो मामला है वो 2000 के साल में हुआ। वो व्यक्ति वो मेरे घर पर आया और वो व्यक्ति बहुत ज़्यादा डर रहा था।
and he was during the 99
उन्नीस सौ निन्यानवे की घटना के दौरान उसने परमेश्वर का बहुत ज़्यादा अपमान किया था।
the church be faithful.
वो चर्च छोड़ने पर था। यहाँ तक कि वो पहले परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य था, अब वो दूसरी कलीसिया में जाना चाहता था, अब वो अपनी खुद की कलीसिया स्थापित करना चाहता था।
He couldn't even
उसने परमेश्वर का बहुत ज़्यादा अपमान किया, अब वो बोल भी नहीं पा रहा था।
I was coming out of my
उस दिन मैं अपने घर से आ रहा था शुक्रवार रात्रि सभा के लिए, लेकिन तब मैं दोबारा से वहाँ पर गया उसके लिए प्रार्थना करने के लिए।
but then I drove away
मैंने दुष्शत्रु शैतान और अंधकार को दूर किया और उसके लिए फिर मैंने प्रार्थनाएं की।
and he came
तब उसने लंबी साँसें ली और तब फिर मैंने लोगों को उसकी मृत्यु के बारे में बताया और वो शांति के साथ कुछ घंटों के बाद उसकी मृत्यु हो गई, क्योंकि वो जानता था कि दुष्शत्रु और नरक के दूत जो काले हैं वो उसे लेने के लिए आए हैं, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ था और वो बहुत ज़्यादा पीड़ा में था। और जब मैंने उन दुष्शत्रु शैतान को दूर किया और जब मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की कि वो उसे स्वर्गदूतों के द्वारा और पवित्र आत्मा की अग्नि के द्वारा घेर ले, तो उसका भयानक डरा हुआ चेहरा वो एक शांतिपूर्ण चेहरे में बदलने पाया। और तब कुछ घंटों के बाद वो व्यक्ति गुजर गया।
Elder
एल्डर जैसे क्षण भी वहाँ पर थे, इसलिए इस होस्पाइस ने एक पास्टर को आमंत्रित किया ताकि वो उस मरीज के लिए प्रार्थना करे। तब से उस व्यक्ति ने उन काले कपड़े पहने हुए व्यक्ति को देखना बंद कर दिया
stopped appearing to his this patient.
और अंत में वो व्यक्ति अपने जीवन के अंतिम क्षणों में पहुंचा।
The last moment of it, this life.
उसे कुछ दिख रहा था जो बहुत ज़्यादा उज्जवल था और कुछ वहाँ पर बहुत ज़्यादा उज्जवल था, इसलिए लोगों ने उससे पूछा कि वो क्या देख रहा है।
Looking at something and what he was seeing
तब उस व्यक्ति ने बताया कि वहाँ पर कुछ लोग हैं जिन्होंने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हैं।
them. When our Lord
जब हमारे प्रभु दफनाए गए थे तो वहाँ पर दो स्वर्गदूत थे। उसी तरीके से उस व्यक्ति के पास भी दो स्वर्गदूत थे। जब उससे पूछा गया
when they asked
तो उसने कहा कि वहाँ पर एक व्यक्ति था जो उसके बेड के पीछे खड़ा था और उसके बेड के साइड में भी कुछ और व्यक्ति थे और वो दोनों व्यक्ति वो बहुत ज़्यादा उज्जवल थे और उनके कंधों पर पंख लगे हुए थे।
there were people like him
तब इस व्यक्ति ने शांति के साथ अपनी मृत्यु का सामना किया, जबकि कुछ और अलग व्यक्ति थे जो अपने जीवन के अंतिम क्षणों का इंतज़ार कर रहे थे।
seeing the light
वो इस तरीके से चिल्लाने लगे, नहीं, कभी नहीं। और कुछ और व्यक्ति थे जो अपने जीवन के आखिरी क्षणों को जी रहे थे और उनकी आंखें खुली हुई थी। ऐसा लग रहा था कि वो किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा डर रहे हैं।
like a ghost.
जब इस नर्स ने इन 600 व्यक्तियों को देखा
She felt to the Something normal.
तब उसने उन लोगों की मृत्यु के समय उसने कुछ अलग अलग अनुभव किया। जब आप अपने हाथों में ग्लव्स या फिर दस्ताने पहनते हैं, जब आप उन्हें उतारते हैं तो उनको उतारने में कुछ समय लगता है।
Come out.
इसी तरीके से जब आत्मा और प्राण वो इस शरीर से बाहर आते हैं तो जब मृत्यु का क्षण होता है, जो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया होती है, तो वास्तव में ये कुछ दिनों की होती है।
The moment of days,
लेकिन कभी कभार ये प्रक्रिया ये बहुत छोटी होती है, कुछ ही घंटों की।
and all those patients see the
और उस समय वो व्यक्ति वो उन आत्मिक राज्यों को देखते हैं और उस नर्स ने कहा कि जब उसने उन आखिरी सांसों को देखा, जब उस मृत्यु की प्रक्रिया के दौरान जब उनकी साँसें नाक से बाहर आ रही थी, तो उसने किसी चीज़ को महसूस किया।
the last the last moment the spirit. God breathed
परमेश्वर ने जीवन के उश्वास को हमारी नाकों में फूका, इसलिए जब हमारी आत्मा बाहर आती है तो वो नाक के द्वारा बाहर आती है।
comes out life.
इसलिए मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस तरीके से आत्मिक राज्य वो वास्तव में है और हमारे जीवन का यहीं पर अंत नहीं है, निश्चित तौर से आने वाला भी जीवन है।
Well, now
मैं आपको दस्तानों का उदाहरण देता हूँ।
wearing the pair
अगर आपने अपने हाथ में जन्म से कुछ ग्लव्स को पहना है,
because you have been wearing those gloves,
क्योंकि आपने उन दस्तानों को बहुत ज़्यादा लंबे समय से पहना हुआ है, जब आपके हाथ काम करते हैं तो आप गलती से सोचते हैं कि आपके दस्ताने वो ही काम कर रहे हैं, लेकिन आप जब आप उन दस्तानों को उतारते हैं तब आप महसूस करते हैं कि वो दस्ताने, उन दस्तानों ने काम नहीं किया, लेकिन उन दस्तानों के अंदर आपका हाथ था जिसने काम किया।
you think it those gloves move by themselves. It's the same.
ये आपके शरीर और आपकी आत्मा के साथ भी ऐसा ही है। यदि आपका प्राण समृद्ध होता है, जैसे कि आप आत्मा और संपूर्ण आत्मा में आते हैं, तो फिर आपकी आत्मा वो आपके प्राण और शरीर को नियंत्रित करेगी।
Converts, namely, spirit will many things.
तब आप बहुत सी चीज़ों को अलग-अलग तरीके से महसूस करेंगी।
I don't really feel any pain.
बाद में मैंने किसी भी दर्द को महसूस नहीं किया, क्योंकि मेरी आत्मा वो मेरे शरीर को नियंत्रित करती थी।
Once I met with
जब मैं एक बार हालेलुया प्रेज मिशन से मिला तो मैं उन्हें कुछ बता रहा था और उन्हें अनुभव करा रहा था।
something to them,
जो भी मैं उन्हें बता रहा था तो मैंने उन्हें कुछ चीज़ दिखाई। मैंने एक व्यक्ति से कहा,
I asked one man, saying,
ये कहते हुए कि अगर प्राण हमारे हृदय को नियंत्रित करे,
I asked one man who is very strong to
तो फिर मैंने एक व्यक्ति से कहा जो बहुत ज़्यादा स्वस्थ था, मैंने उसे कहा कि वो मेरे हाथ पर चुटकी काटे। मैंने उसे कहा कि वो तेज़ से मेरे हाथ पर चुटकी काटे।
my right hand.
वो मेरे हाथ पर बहुत तेज़ से चुटकी काट रहा था, लेकिन मैं दूसरे लोगों के साथ मैं खुशी भरे चेहरे से बातचीत कर रहा था।
But I was great pain.
अगर आप दर्द महसूस करेंगे तो आपके चेहरे पर खुशी नहीं होगी।
You smile.
अगर आप मुस्कुराएंगे, अगर फिर कोई आपको दर्द करेगा तो आपकी खुशी बरकरार नहीं रहेगी।
If you smile, you will complete smile.
लेकिन मैं उनके साथ खुशी से बात कर रहा था।
While such
इतने ज़्यादा मजबूत व्यक्ति ने मुझे चोटी काटी, लेकिन मुझे कोई भी दर्द नहीं हुआ।
क्योंकि मैं अपने प्राण को और मैं अपने सोच विचारों को नियंत्रित कर सकता हूँ।
Later,
बाद में हो सकता है कि उस व्यक्ति ने क्षमा महसूस किया होगा और उसकी फिर ताकत कमज़ोर पड़ गई।
he was pinching
जब मैं उसे देख रहा था तो वो अपनी पूरी ताकत के साथ वो मुझे चुटी काट रहा था।
then swollen.
मेरे हाथ का वो भाग सूज गया और वो नीला पड़ गया, लेकिन वो मेरे लिए कुछ ही क्षणों का था।
After a couple of
कुछ घंटों के बाद ये ठीक हो जाएगा, इसीलिए मैं जानता था कि वो मुझे बहुत तेज़ी से चूटी काट रहा है।
so I knew. But that man says he couldn't really do it so hard.
उस व्यक्ति ने कहा कि अब वो इसे और ज़्यादा नहीं कर सकता। जब लोग स्वस्थ होते हैं तो वो फिर सोचते हैं कि उनका शरीर जो अब कार्य कर रहा है और जो इस संसार को देख रहे हैं वही उनके लिए सब कुछ है। लेकिन जब उनकी मृत्यु का क्षण आता है, जब उनका प्राण और जब वो अपना शरीर छोड़ने पर होते हैं, तब वो लोग महसूस करते हैं कि वास्तव में ये उनका शरीर नहीं है जो कार्य कर रहा था, लेकिन ये आत्मा और प्राण था जो इस शरीर को चला रहे थे।
Spirit that because I once
क्योंकि मैं एक बार पूरी तरीके से मर चुका हूँ, इसलिए अब मैं उस मृत्यु को बहुत अच्छे तरीके से आपको बता सकता हूँ।
I died in
मैं बहुत से सदस्यों के सामने मेरा प्राण वहाँ पर निकला और जब मैं वहाँ पर मरा
I didn't go through a narrow
तो मैं किसी भी उस सक्रिय और किसी अंधकार से भरे रास्ते पर नहीं गया। बाद में मैंने सोचा कि मेरे साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ। जब मेरी वहाँ पर मृत्यु हुई
when I was dying,
तो मेरा बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। ये कोई कम खून नहीं था, ये बिल्कुल बहुत तेज़ी से मेरी नाक से खून बह रहा था।
it wasn't down of blood through my
अगर आपका लहू वो लगातार बहता रहे तो फिर क्या आपके पास कोई खून बचेगा?
pour out your blood just for one hour, will there be any blood left?
मेरा खून लगातार बह रहा था, मेरे मुंह से, मेरी नाक से वो बह रहा था। बहुत से सदस्यों ने जो उस समय मेरे साथ थे, वो सबसे पहले मेरे उस खून को टिश्यू पेपर से पोंछ रहे थे।
Mouth and nose. Many of our at first they were white.
इसलिए वो वहाँ पर फिर तौली को लेकर आए और बाद में उन्होंने मुझे एक कटोरा दिया और मेरा खून वहाँ पर लगातार बह रहा था।
Later, they gave me a washing basin.
शनिवार के एक बजे से लेकर उस पूरी रात और अगले सुबह तक लेकर मेरा खून लगातार बहता रहा। तो फिर कितना ज़्यादा खून मेरा बहा होगा। मेरा सारा खून बह गया और मेरे अंदर खून नहीं बचा और इसीलिए मेरा पूरा का पूरा शरीर वो पीला पड़ गया।
Did I have
और फिर मैंने अपने होश को भी खो दिया, मैं बेहोश हो गया था।
and there the body turned
तब खून बहना बंद हो गया और फिर ये मृत्यु थी।
and I was losing my consciousness.
लेकिन जब मुझे कुछ होश आया तो फिर मैंने अपनी आखिरी इच्छा को बताया, लेकिन अब मुझे याद नहीं है जो भी मैंने कहा था।
Stopped. Consciousness, I said the last.
लेकिन मुझे कुछ बातें याद हैं जो परमेश्वर ने मुझे कही थी कि वो लोग नरक में जाएंगे, इसलिए मैं उनको सलाह दे रहा था।
I don't remember most of that they were going to hell.
इसलिए उन्हें वास्तव में अपने जीवन को परमेश्वर और आत्माओं के लिए जीना चाहिए। मैं अपने हृदय में बहुत ज़्यादा क्षमा महसूस करता हूँ जब लोग ऐसा नहीं कर पाते।
They should have do not live like that. Anyway,
मैंने अपने होश हवास को खो दिया और फिर मैंने अपनी आखिरी सांसों को लिया और फिर मुझे दोबारा से जीवन मिला। बहुत जल्दी ही
but I came back to life Not long after
इसीलिए मैं उस सकरे मार्ग से होकर नहीं गया, लेकिन मैं हवा में प्रभु से मिला। मैं तुरंत ही प्रभु से मिला और फिर प्रभु जी ने मुझे एक दर्शन दिखाया।
That's why I didn't go through
प्रभु ने मुझे वहाँ पर कुछ दिखाया।
I met in
उन्होंने मुझे वहाँ पर नरक को दिखाया और उन्होंने वहाँ पर हमारे कुछ कलीसिया के सदस्यों को दिखाया जो फिर कलीसिया को छोड़ देंगे और वो इस संसार में पड़ जाएंगे।
the Lord showed me a
अगर मैं अभी मर जाऊंगा तो फिर मैंने आधे से ज़्यादा उन कलीसिया के सदस्यों के बारे में सोचा जो इस कलीसिया में बचे रहेंगे, वो उपवास करेंगे और वो अपनी प्रार्थनाओं में चिल्लाएंगे।
were separated and
वो फिर परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे कि परमेश्वर उनकी कलीसिया को सुरक्षा दे।
asking God
प्रभु ने मुझे उन सभी चीज़ों को दिखाया। इसलिए जब मैं अपने होश में आया तब मैं सोचने लगा कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों प्रभु ने मुझे ये सभी दर्शन दिखाए? मुझे यहाँ पर जीना है और मुझे उन आत्माओं के लिए अपने कार्यों को पूरा करना है।
The Lord showed me
इसलिए प्रभु ने मुझसे पूछा कि क्या तुम अभी मेरे साथ रहना चाहते हो या फिर तुम वापस इस पृथ्वी पर जाना चाहते हो? तो फिर मैंने कहा कि मैं वापस इस पृथ्वी पर जाना चाहता हूँ। तब तुरंत ही मुझे वापस दोबारा से जीवन मिला।
I would go back. Then I came back to life immediately.
मैं इस तरीके से सोच रहा था कि क्यों परमेश्वर ने इस तरीके से मेरे लिए किया।
I thought of why the Lord
यदि आत्मा वो इस शरीर को छोड़ दे, उदाहरण के लिए अगर कुछ दिनों तक वो आत्मा स्वर्ग के राज्य में रहे तो वो शरीर ठीक होगा, क्योंकि वो प्राण वो अभी भी उस शरीर में है और उस शरीर में अभी भी सांसें होंगी, यहाँ तक कि उनके पास होश नहीं होगा।
Heavenly Kingdom for a couple of
लेकिन अगर आत्मा और प्राण वो एक साथ मिलकर इस शरीर को छोड़ दे तो हमारी सांसें रुक जाएंगी और हमारा शरीर बेहोश हो जाएगा। अगर हम मेडिकल तौर से कहें, अगर चार मिनट तक अगर हमारे दिमाग में ऑक्सीजन नहीं पहुंचती तो हमारे दिमाग की कोशिकाएं मर जाती हैं।
the cells begin to die.
इसलिए अगर हमारी दिमाग की कोशिकाएं एक बार मर जाएं तो वो दोबारा से फिर कार्य नहीं कर सकती।
Degenerated.
इसीलिए ये कारण है।
There was this reason
और मैं वास्तव में कभी नहीं मरा और मैं स्वर्ग के राज्य में नहीं गया क्योंकि मेरे लिए ऐसा मुश्किल समय था।
for me at that time,
इसलिए परमेश्वर ने मुझे दोबारा से नई ताकत दी उस घटना के दौरान ताकि मैं अपने कार्यों को पूरा कर सकूं।
my duty.
इसलिए परमेश्वर ने मुझे स्वर्ग के राज्य के बारे में बताया और प्रभु मुझसे हवा में मिले और उन्होंने मुझे दोबारा से इस पृथ्वी पर भेज दिया।
Why the Lord back to earth, so that there
इसलिए मेरे ब्रेन की कोशिकाओं के साथ कुछ भी नहीं हुआ और वो सभी कलीसिया के सदस्य जो मुझे देख रहे थे तो मुझे दोबारा से जीवन मिला। लेकिन तब मेरे शरीर में कोई भी खून नहीं बचा था, लेकिन परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा मैं दोबारा से ठीक हुआ और फिर मैंने पानी पिया।
to drink water.
और जब मैंने पानी पिया तो वो पानी वो खून में बदल गया और जो मेरे पूरे मुंह का रंग है वो दोबारा से गुलाबी होने लगा।
And my face
मैं दोबारा से अपने होश हवास में आया और मैंने दूसरे लोगों के साथ बातचीत करना शुरू कर दिया।
finally gained
आप जानते हैं, जब फिल्मों में जब कोई मरा हुआ व्यक्ति वो दोबारा से जी उठता है तो वो उठकर आसानी से बैठ जाता है। मुझे भी याद है कि मैं भी उठकर बैठ गया था।
Beside it.
मुझे याद है कि मैं बेड पर बैठ गया था और मैंने फिर एल्डर बाजली के साथ आर्थिक मुद्दों पर बातचीत की थी। और मुझे वो भी दृश्य याद है कि जब मैं अपने उस प्रार्थना घर को छोड़ रहा था,
Also, I remember the scene for my prayer house only.
मैंने बहुत से दूसरे लोगों के साथ बातचीत की जब मैं उठा, लेकिन मुझे वो पूरी तरीके से अच्छे से याद नहीं है।
As I woke up, I don't remember all of them. I just know
मैं लेकिन मैं उन सभी लोगों को जानता हूँ जो उस समय मेरे साथ थे। ये बात सही है कि बहुत से चर्च के लीडर, पास्टर, वो इस बात के गवाह हैं।
it is only church leaders, elders in witness.
भले ही कोई गवाह भी ना हो, लेकिन ये बात सत्य है।
Even though there was
हमारी कलीसिया के बहुत से लीडर, उन्होंने इस बात को देखा। मैं पूरी तरीके से मर चुका था, लेकिन मुझे दोबारा से जीवन मिला, क्योंकि प्रभु ने मुझे दोबारा से इस पृथ्वी पर आने के लिए कहा था ताकि मैं उन आत्माओं को जीत सकूं।
I died completely
अगर प्रभु इन बातों को भले ही ना कहते तो भी मैं उस बात को नहीं सह सकता था कि वो आत्माएं नरक में चली जाएंगी।
they were going to hell and
इसलिए मैंने प्रभु से कहा कि मैं वापस दोबारा से इस पृथ्वी पर जाऊंगा और मैं अपने कार्यों को पूरा करूंगा। तब तुरंत ही मेरी आत्मा वापस आई और मैं दोबारा से जीवित होने पाया।
and I was revived.
जिस तरीके से हाथ के बिना दस्ताने वो अपने आप से अपने आप कार्य नहीं कर सकते, इसलिए हमारा शरीर और आत्मा भी ऐसे ही है।
The body without
तो फिर आत्मा और प्राण जब वो शरीर से बाहर आ जाते हैं तो फिर वो कहाँ रहते हैं और वो कहाँ जाते हैं?
Then where do the spirit and soul that came out of body go?
जिस तरीके से मैंने आपको उन गवाहियों में बताया था,
As I told you in the testimonies,
वो ज्योति के संसार में या फिर वो अंधकार के संसार में जाते हैं।
or
इसके बारे में इब्रानियों नौ अध्याय उसका सत्ताईस पद कहता है,
about this,
और जैसे मनुष्यों के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है,
and inasmuch as it is appointed for man to die once, and after this,
हर कोई प्रभु को ग्रहण करने से पहले उसकी आत्मा मरी हुई होती है। तब निश्चित तौर से न्याय होगा उस बात के लिए कि कोई व्यक्ति स्वर्ग में जाएगा या फिर नरक में जाएगा।
there will certainly be
और इसके अलावा यूहन्ना पाँच अध्याय उसके अट्ठाईस और उनतीस पद में कहा गया है, इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वह समय आता है कि जितने कब्रों में हैं उसका शब्द सुनकर निकलेंगे।
those who did
जिन्होंने भलाई की है वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे।
to resurrection of judgment.
जब वो नरक में जाएंगे तो वहाँ पर भी न्याय होगा कि वो किस स्तर पर जाएंगे नरक के, पहले, दूसरे या फिर तीसरे स्तर में जाएंगे।
Hell they will go into.
To the first, second, level of
दूसरा नरक का स्तर वो पहले स्थान से और ज़्यादा भयानक है और तीसरा नरक का स्तर वो दूसरे से और ज़्यादा भयानक है।
level is
जो लोग बुराई करते हैं उनका उस न्याय के लिए पुनरुत्थान होगा। इसलिए इस पृथ्वी का जीवन वो सब कुछ नहीं है और आने वाला जीवन भी है।
judgment
इस पृथ्वी का जीवन जब खत्म होगा तब आप निश्चित तौर से स्वर्ग में या फिर नरक में जाएंगे।
come so that after life
तब आपके पास किस तरीके की योग्यता होनी चाहिए कि आप स्वर्ग में जाएं, आप नरक में ना जाएं। और इसके अलावा ऐसा कौन सा स्थान है जब आपका प्राण और आत्मा उस शरीर से बाहर आते हैं तो फिर वो कहाँ जाते हैं?
now where the spirit
तब मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में अगले संदेश में बताऊंगा।
and afterward
मैं आपको इस संदेश का निष्कर्ष देता हूँ।
I will explain to you the next session.
पहला पतरस उसके एक अध्याय चौबीस से पच्चीस पद में कहा गया है,
The message. First Peter
क्योंकि हर एक प्राणी घास की नाई है और उसकी सारी शोभा घास के फूल की नाई है।
25 says,
घास सूख जाती है और उसका फूल झड़ जाता है, परंतु प्रभु का वचन युगानुयुग स्थिर रहेगा।
withers,
और यही सुसमाचार का वचन है जो तुम्हें सुनाया गया था।
the word of the Lord endures forever. And this is the word which was preached to you.
वास्तव में इस संसार में सभी चीज़ें वो ख़त्म होने वाली हैं और इस संसार की चीज़ें वो एक ही समय में बदल जाती हैं। लेकिन हमारे प्रभु ने कहा है कि जो परमेश्वर के वचनों में बना रहता है वो अनंत स्वर्ग के राज्य में हमेशा तक रहेगा।
We have this word will dwell in the eternal
जब मैंने आपको ये सभी बातें बताई थी, अगर आप वास्तव में, अगर आपको नरक का डर नहीं है, विशेष तौर से विद्यार्थी और जवान बच्चे, तो फिर आप अपनी उंगली को उस गर्म पानी में डुबाकर देखें तो फिर क्या होगा? अगर आप अपनी उंगली को उबलते हुए पानी में तीस सेकंड के लिए डालेंगे तो आप उसकी गर्मी को नहीं सह पाएंगे, तो आपकी उंगली वो सूज जाएगी और उसमें से कुछ ना कुछ बहने लगेगा
Put your finger in boiling the skin will come off.
और आप बहुत ज़्यादा लंबे समय तक पीड़ा में रहेंगे जब तक आपकी वो उंगली ठीक ना हो।
That pain
ये केवल आपकी एक ही उंगली है, लेकिन नरक में आपकी एक उंगली नहीं होगी, आपका पूरा शरीर वो हमेशा हमेशा के लिए आग में चलेगा।
not only one finger, but the whole body.
ये बातें वास्तव में सत्य है। क्यों परमेश्वर ने हमें वो महान पुनर्सृष्टि की सामर्थ्य दी है और हम इस सामर्थ्य के द्वारा इस पूरे संसार भर में सुसमाचार का प्रचार करें।
This is
अब यहाँ तक कि मेडिकल डॉक्टर भी इकट्ठा होते हैं और हमने डब्ल्यू सी डी एन को स्थापित किया है और बहुत से मसीह ब्रॉडकास्टर वो भी कार्य करते हैं।
hand. And many Christian broadcasters are gathering.
परमेश्वर इन सभी कार्यों को कर रहे हैं। कुछ ही दिनों पहले मेरे पास वाशिंगटन डीसी से कुछ ब्रॉडकास्टर्स आए और मैंने उन्हें ये सब बातें कही और मैंने उनको कहा, लेकिन वो भी इन सभी बातों को जानते हैं।
Just now,
वो भी पवित्र आत्मा के कार्यों के द्वारा वो बहुत ज़्यादा हैरान हुए। वो इस बात को जानते हैं कि हम परमेश्वर के सुसमाचार को इस पूरे संसार भर में फैला रहे हैं और वो भी इन पवित्र आत्मा के कार्यों को जानते हैं। क्यों परमेश्वर ने इन सभी कार्यों को होने दिया?
he knows very well that we
क्यों परमेश्वर ने उस नरक की किताब को छपने दिया और क्यों परमेश्वर ने इस किताब को पूरे संसार भर में फैलाने दिया?
why does Not make these things happen.
क्यों इस कलीसिया में असंभव चीज़ें भी संभव होती हैं?
Why does God let us
क्योंकि पूरे संसार भर के लोगों को जानना चाहिए कि वास्तव में स्वर्ग और नरक है।
worldwide?
इसीलिए जिनके अंदर भलाई होती है वो प्रभु को ग्रहण करते हैं और वो फिर उद्धार को पाते हैं।
It's because must know that there is heaven and hell, so that those who have
किस तरीके से ये किताबें स्वर्ग और नरक की लिखी गई हैं?
have salvation.
क्या ये इसलिए था कि मैं एक अच्छा लेखक था? क्या मैंने इन सभी चीज़ों की कल्पना की? वास्तव में ऐसा नहीं है।
Written.
मैं इन सभी चीज़ों की कल्पना नहीं कर सकता और मैं इन चीज़ों को नहीं बना सकता।
Because I was did I imagine all those things? Of course not.
सब कुछ बिल्कुल साफ तौर से बाइबल के अनुसार इन किताबों में लिखा हुआ है, चाहे ये स्वर्ग की किताब हो या फिर नरक की किताब।
I cannot imagine. Everything is written precisely according to the Bible, whether it be hell or heaven.
अगर आपके पास कुछ प्रश्न है जब आप बाइबल पढ़ते हैं तो फिर आप इन किताबों में उनके उत्तरों को ढूंढ सकते हैं।
If you have any question while you are reading the Bible, you will find the answer.
क्या आप केवल इसी जीवन को चुनते हैं जो केवल कुछ ही क्षणों के लिए है, जिस तरीके से फूल खिलते हैं और उसके बाद वो झड़ जाते हैं, और क्या फिर आप उस स्वर्ग के राज्य को चुनते हैं जिसमें आप हमेशा के लिए रहेंगे?
Heaven. Will you choose the life blooms only for a short time? Choose a life to go to the heavenly kingdom in which you live forever.
अगर आप बुद्धिमान हैं तो फिर आप वास्तव में आप स्वर्ग के राज्य के जीवन को चुनेंगे और आप अपना सब कुछ, अपना समय और जो भी कुछ आपके पास इस पृथ्वी पर है, आप अपना सब कुछ पिता परमेश्वर के लिए देंगे और आप स्वर्ग के राज्य में जाने के लिए अपनी तैयारी करेंगे।
If you are wise, practically spend every moment of the spent to prepare for the
क्या आप जानते हैं कि क्यों हमारी कलीसिया के सदस्य वो मुझे बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं और मुझे धन्यवाद देते हैं? क्योंकि वो साफ तौर से जाने पाए स्वर्ग और नरक के बारे में, और अब वो अपने आप को प्रभु की दुल्हन के रूप में तैयार कर रहे हैं और उनके अंदर अब बहुत ज़्यादा आत्मिक लालसा है।
They love me
अब वो आत्मा में जा रहे हैं।
of the Spirit.
वो मुझे बहुत ज़्यादा धन्यवाद देते हैं क्योंकि मैं उनकी अगुवाई इस तरीके से कर रहा हूँ, इसलिए वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्रेम कर रहे हैं।
So much because I'm
अगर वो इस कलीसिया में नहीं आते, वो मुझसे नहीं मिलते, तो वो नरक में जाते हैं।
if they did one
इसीलिए अब वो इस कलीसिया में आए, उन्होंने वचनों को सुना, अब वो स्वर्ग की ओर बढ़ रहे हैं, इसलिए अब वो बहुत ज़्यादा खुश हैं और वो मुझे धन्यवाद कहते हैं।
because they they are happy.
अब वो उन सच्चे मार्गों को जानते हैं और अब वो उन मार्गों पर चल रहे हैं।
And they are going that way.
आपका हृदय कैसा है? आपके हृदय में शांति, आनंद आपके हृदय में भरा हुआ है।
How is your heart?
आपका धन्यवाद आपके हृदय से उमड़ रहा है। आप स्वस्थ बनने पाए, आपने परमेश्वर की आशीषें प्राप्त की।
You have also become
ऐसे माता-पिता के बच्चे वो स्वस्थ होते हैं, वो कभी अस्पताल नहीं जाते।
parents are also
उनमें से बहुत से लोग वो कभी भी अस्पताल नहीं गए बहुत से सालों से।
most of them have not been to a hospital once
इस कलीसिया में ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं, यहाँ तक कि अगर आप किसी दुर्घटना का सामना करें, किसी गलती के कारण, यहाँ तक कि आपकी कारों को खरोचियाँ आती हैं, लेकिन आप फिर भी परमेश्वर आपको सुरक्षा देते हैं, आपको कुछ भी चोट नहीं पहुँचती।
in this one even if even if you have car, you
ऐसी चीज़ों का आपने बहुत बार अनुभव किया है। मैं आशा करता हूँ कि जब आप इन संदेशों को सुन रहे हैं तो आप अपनी बुद्धि से अच्छी चीज़ों को चुनेंगे और जब आपके जीवन का अंत होगा तो फिर आप बिना पश्चाताप किए आप परमेश्वर की बाहों में जाएंगे और फिर आप प्रभु की बाहों में जाएंगे और आप अंगीकार करेंगे कि आपने अच्छा किया।
what you are. I hope that being able to confess that you had done well.